नितीश कुमार बैठक में गडबंधन के अगवा क्यों नहीं बन पाई इसके पीछे दो तर्क दिये जा रहे हैं पहला तर्क जेडियू का कहना है कि नितीश कुमार ने संयोजक बनने से खुद इनकार कर दिया है दूसरा तर्क है बैठक में शामिल दूसरे दलों के नेताओं का है सूतरों के मताबिक सितराम युचुरी ने बैठक में कहा कि ममता बैनर जी और उदर ठाकरे से राय विचार करने के बाद ही संयोजक का फैसला हो कई पार्ठी के नेता इस पर सहमत नज़र आए वहीं राहुल गांधी का कहना है कि ममता बैनर जी की पार्टी नितीश कुमार के नाम पर राजी नहीं है कितना महत्वपून होता है संयोजक का पत आपको बताते हैं संयोजक का काम सभी पार्टियों में समझस बनाए रखना है संयोजक टिकेट बटवारे में एहम भूमिका निभाता है इंडिया गडबंधन में टिकेट बतवारे की प्रक्रिया शुरू भी हो चुकी है चुनाओ में टिकेट बतवारा एक एहम काम माना जाता है वहीं चुनाओ से पहले बनने वाले मैनिफेस्टों में भी संयोजग की छाब दिखती है इसके उधारन से आपको समझाते हैं इंडिया गडबंधन बनने से पहले बिजेपी राम मंदर धारा 370 को हटार अपने मैनिफेस्टों में शामिल करती थी चुनाओ कैम्पेन में भी संयोजग की भूमिका सबसे एहम मानी जाती है किसनेता की कहां ड्यूटी लगाई जाएगी ये भी संयोजग ही तै करते हैं नितीश कुमार को संयोजग बनाय जाने पर पहले क्यूं हुई चलजा आपको बता दें गटबंदन की बैठक से पहले ये तैम माना जा रहा था कि संयोजग पर बिहार के मुख्य मंतुरी नितीश कुमार के नाम पर ही मोहर लगाई जाएगी मगर बैठक के दोरान नितीश कुमार ने ये ओफर ठुकरा दिया उन्होंने कहा कि उन्हें किसी पद का लालसा नहीं है संयोजग पार्टी कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से कोई होना चाहिए नितीश कुमार को संयोजग बनाए जाने की चर्चाएं तब और तेज हो गई जब उन्होंने खुद जेडियो की कमान समाल ली इससे पहले ललन सिंग जेडियो के रास्ट यद्धक्ष थे ये बदलाव इंडिया गडबंधन की पिछली बैठक के तुरन बाद हुआ ऐसा माना जा रहा कि जब पार्टी की कमान नितीश के पास है तो इंडिया गडबंधन में पार्टी से जुड़े सारे फैसले भी वही लेंगे दूसरा तर्क ये है कि इंडिया गडबंधन के कुछ नेताओं को ये भी डर है कि अगर नितीश कुमार को साथ नहीं रख तो बिहार की 40 लोग सभा सीटे हाट से निकल सकती है क्यूंकि पिछले चुनाओं में बिहार में जेडियो का अच्छा रिकॉर्ड रहा है और नितीश का दूसरा पार्टियो के लिए भी फायदे मन सौदा सामने आ रहा है 2019 लोग सभा चुनाओं में नितीश कुमार की जेडियो एंडिये की सेयोजग पार्टी थी तब एंडिये ने बिहार में 40 में से 49 लोग सभा सीटों पर जीत हासिल की थी वहीं बीजेपी ने 17 जेडियो ने 16 और एलजेपी ने 6 सीटें जीती थी इससे पहले 2024 लोग सभा चुनाओं में जेडियो अकेले चुनाओं में उतरी थी तब भी 14 फीस पी वोट मिले थे इसके लिए इंडिया गडवंधन के नेता नितीश को इगनोर नहीं करना चाते है वही नितीश कुमार के लिए PM कुरसी तक पहुचना कितना आसान है ये भी आपको बताते हैं नितीश कुमार के लिए PM की कुरसी तक पहुचना कितना आसान होगा ये भी देखना है नितीश कुमार ने सीधे कभी भी खुद को प्रधानमंत्रिपद का उमिद्वार बनाने की बात नहीं कही बगर उनके बयानों से ऐसा लगता है कि कही न कही पीएम बनने की लालसा रखते हैं अलग होने के बाद एक बार उन्होंने कहा था जब तक हम जीवित हैं तब तक बीजेपी के साथ गदबंधन नहीं करेंगे अब यहां है कि वही रहकर बिहार और देश की सेवा करेंगे इसके अलावा उनकी पाटी के नेता अकसर उन्हें ही पीम पद के लिए सबसे योग्य दावेदार बताते हैं यहां तक कि आरजीडी के नेता भी कह चुके हैं कि नितीश कुमार पद के लिए सबसे ज़ादा योग्य उमिद्वार है पिछले साल आरजीडी के वरिष्ट नेता और विधायक भाय विरेंद्र ने एक बयान में कहा था देश का प्रधान मंत्री बिहार से होना चाहिए नितीश कुमार की मुहीम से ही पूरा विपक्ष एक जूट हो पाया है अलाकि इस पर कुछ लोगों ने तंच भी कसा है कहा कि आरजीडी नेता नितीश कुमार को पीए मिसलिये बनाना चाहती है ताकि बिहार के मुख्यमंत्री की कुरसी तेजस्वी यादव पर सौपी जा सके फिलाल इस वीडियो में इतना ही आपकी क्या राय है हमें कॉमें सेक्षन में जरूर बताए और ऐसी ही तमाम जानकारी के लिए हमारा चैनल न्यूजवन नेटवर्क जरूर सब्सक्राइब करें